हाँ चलो वी आर लाइव नाउ. क्या बताओ, अभी तक मैंने कुछ बात ही नहीं शुरू की है। आज का पेपर कैसा था सबका? यस, कम ऑन क्विक, कैसा था आज का पेपर? अच्छा था? बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं कि मैम आपके <coughs> एमसीक्यू सीरीज में से क्वेश्चंस आए थे, आए थे? यस एवरीबॉडी, बताओ जल्दी। चलो तो थोड़ा सा हम डिस्कस कर लेते हैं, बस मुझे एक सेकेंड दे दो, मैं फटाक से सबके साथ शेयर कर देती हूँ। Just give me one second, okay. Hello hello hello, good evening good evening good evening everybody. One second, चलो आया टेलीग्राम पे नोटिफिकेशन आ गया होगा। यस, तो देखो आपका आज फर्स्ट <coughs> टू टू सिक, आपका आज फर्स्ट पेपर था पीसीबी का। यस, सो बहुत सारे बच्चे बहुत अच्छा पेपर गया ऐसा बोल रहे हैं। टोटल कितने क्वेश्चंस है? यस यस, चलो आपका टाइम नहीं वेस्ट करते हैं। <coughs> कैसे कैसे क्वेश्चंस आए थे बच्चों ने, जो क्वेश्चंस हमको टेलीग्राम ग्रुप पे भेजे हैं, मैं वो क्वेश्चंस आपके साथ शेयर करती हूँ कि इस इस पर्टिकुलर टॉपिक से ज़्यादा पैटर्न आया था, ज़्यादा क्वेश्चन फॉलो किया गया था। ठीक है, just give me a second. Okay, एक सेकेंड रुक जाओ खाली। टेक्स्ट बुक्स किधर गया? टेक्स्ट बुक वाला फोल्डर, हाँ ये रहा। साथ में मैं टेक्स्ट बुक भी ओपन करके रख देती हूँ ताकि हमको पता चले कि कौन से टॉपिक से क्वेश्चंस आए थे, है ना? यस ओके, चलो I am back. सबको पीपीटी दिखाई दे रही है? Yes everybody, can you all see the PPT? सबको पीपीटी दिखाई दे रही है? यस, बहुत से क्वेश्चंस आए थे, वेरी गुड। ओके, तो देखो बहुत सारे बच्चों ने जो अपने मेमोरी बेस्ड क्वेश्चंस हमारे साथ शेयर किए हैं, चैप्टर वन प्लांट रिप्रोडक्शन से। सबसे पहले तो मैं आपको एक कॉमन रिव्यू दे देती हूँ कि पीसीबी के पेपर में फिजिक्स का paper was moderate as expected, क्योंकि पीसीबी वाले बच्चे ज़्यादा फिजिक्स नहीं करके जाते हैं, तो फिजिक्स का पेपर लेवल मॉडरेट था, यानी एमसीक्यूज भी आए थे, थियोरी भी आए थे। केमिस्ट्री डायरेक्ट टेक्स्ट बुक से आई थी और बायो भी डायरेक्ट टेक्स्ट बुक से आया था। बायो के जितने भी क्वेश्चंस मैंने करवाए थे एक्सपेक्टेड क्वेश्चन सीरीज में, उसमें से बहुत सारे क्वेश्चंस रिपीट हुए थे। ओके, तो अगर आपका समझो कल एग्जाम है तो आप मेरे जितने भी एमसीक्यूज वाली वीडियो है अगर सारे वीडियोस देख कर जाओगे तो आपका बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा, ठीक है। एंड I am planning कि कल मैं एमसीक्यू सीरीज़ लेकर आऊँ <coughs> ताकि जिनका एग्ज़ाम मंडे को है उनका अच्छे से जाए। देखते हैं, अभी मैं प्लान कर रही हूँ बट मेरी तबीयत के ऊपर सब डिपेंड करता है। तो ये देखो, प्लांट रिप्रोडक्शन में से कौन से कौन से टॉपिक्स के ऊपर क्वेश्चन आए थे, पोलन पिस्टल इंटरेक्शन में से क्वेश्चन आए थे, पोलन पिस्टल कंपैटिबिलिटी के ऊपर क्वेश्चन आए थे कि स्टिग्मा को, मतलब स्टिग्मा जो है वो pollen grain, compatible pollen grain को एक्सेप्ट करता है। फिर उसके बाद ये जो टाइप्स ऑफ एंडोस्पर्म होता है ना, टाइप्स ऑफ एंडोस्पर्म, उसमें से नंबर ऑफ फैमिलीज पूछा जाता है कि कौन से टाइप के, कितने नंबर ऑफ फैमिलीज में न्यूक्लियर एंडोस्पर्म होता है, कितने नंबर ऑफ फैमिलीज में सेलुलर एंडोस्पर्म होता है, कितने प्लांट की फैमिलीज में हेलोबियल एंडोस्पर्म होता है। So nuclear type of endosperm found in how many families, ये क्वेश्चन बहुत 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 रिपीट होता है। अभी समझो अगर इस, इस पर्टिकुलर डे में न्यूक्लियर टाइप आया है तो हो सकता है कि आपके शिफ्ट में सेलुलर टाइप आए या हेलोबियल टाइप आए। तो टाइप्स ऑफ एंडोस्पर्म बहुत इंपॉर्टेंट है, कितने नंबर ऑफ फैमिलीज में पाया जाता है वो इंपॉर्टेंट है। फिर उसके बाद बिग सेंट्रल वैक्यूल कौन से एंडोस्पर्म में होता है, तो हमने क्या पढ़ा है, सेंट्रल न्यू, न्यू, न्यूक्लियर एंडोस्पर्म में, क्योंकि न्यूक्लियर एंडोस्पर्म में बीच में जब सेंट्रल वैक्यूल आता है तब आपके जो एंडोस्पर्म के सेल्स है वो साइड साइड में पेरीफेरी में शिफ्ट हो जाते हैं। तो इसका भी आंसर क्या आएगा, न्यूक्लियर। फिर हर्कोगेमी का एग्जाम्पल क्या होता है, हर्कोगेमी का हमने एग्जाम्पल देखा था मैकेनिकल बैरियर, कैलोट्रोपिस वाला फ्लावर जिसका पेंटामेरस ओवरी ऊपर रहता है और एंथर नीचे होता है, याद आ रहा है? यस। फिर न्यूक्लियर एंडोस्पर्म के टाइप्स पूछे गए थे या न्यूक्लियर एंडोस्पर्म के बारे में डिटेल में पूछा गया था। दोनों शिफ्ट में ये क्वेश्चन आए थे, Shift 1 Shift 2 दोनों में आए थे। <coughs> फिर पोलन्स कौन से सेल से बनता है, ये mother cell, microspore mother cell से बनता है, पैरेन्काइमा सेल से बनता है, आर्केस्पोरियल से बनता है या एपिब्लेमा से बनता है। तो it is made from microspore mother cell. तो देखो बच्चों ने जैसे क्वेश्चन शेयर किए थे ना, एग्जैक्टली <coughs> मैंने वही वही क्वेश्चंस यहाँ पर आपको दे दिए हैं। तो सच में बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस रिपीट हुए थे। तो जिन बच्चों ने अभी तक मेरे एमसीक्यू सेशंस नहीं देखे, आप एमसीक्यू सेशंस देखो। तुक्का कैसे मारना है मैं उसके बारे में नहीं बता सकती क्योंकि वो सब स्टूपिडिटी होता है। तुक्का मारना है तो अक्कड़ बक्कड़ बम्बे वो करके तुक्का मार दो, है ना, जय माता दी करो और मार दो। <clears throat> Yes, देखो आप लोगों को जो डर था पीसीबी का कि एग्जाम बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट होगा, इतना डिफिकल्ट पेपर नहीं आता है, पेपर काफ़ी ईजी होता है, ठीक है। बस हमारे मन में एक डर बैठा रहता है कि पता नहीं कैसा पेपर आएगा। फिर आपके एजेंसीज के ऊपर आए थे, देखो मैंने बोला था ना फर्स्ट चैप्टर का वेटेज आपका अप्रॉक्सीमेटली एट टू नाइन मार्क्स का होता है, तो सात क्वेश्चन तो बच्चों ने ही बता दिए। मतलब फर्स्ट चैप्टर से देखो मोर देन सेवन क्वेश्चन आए थे, बच्चों को सात क्वेश्चन याद है, मतलब उससे ज़्यादा क्वेश्चन आए थे। फिर चैप्टर टू में से भी सात क्वेश्चन बच्चों ने बता दिए और इसका वेटेज कितना था, अप्रॉक्सीमेटली एट टू नाइन marks. तो बच्चों ने जो क्वेश्चन भेजे हैं वो क्वेश्चन मैं आपको भेज रही हूँ, ठीक है। देखो आपके पेनिस के स्वोलन टिप को क्या बोलते हैं, ग्लांस पेनिस, ये हमने कल ही किया था, कल के एमसीक्यू सेशन में ही हमने किया था। फिर oestrogen, progesterone, relaxin, testosterone related question आए थे, यानी कि ओवरियन हार्मोन्स कौन से हैं बताओ जल्दी मुझे, ओवरी में कौन से पांच हार्मोन्स बनते हैं।
आपको ऑड वन आउट आ सकता है। ओवरी के तीन हार्मोन्स देंगे और एक हार्मोन आपका जीएनआरएच का दे देंगे। समझो एक शॉर्ट फॉर्म का ट्रिक देते हैं, पेरी पेरी, ठीक है। फ्रेंच फ्राइज में सबको पेरी पेरी पसंद है तो हमने लिखा peri peri. Progesterone, oestrogen, activin, relaxin, inhibin, ये पांच हार्मोन्स आपके ओवरी के हार्मोन्स हैं। और जीएनआरएच हार्मोन्स अपने कौन से हैं, एफएसएच एंड एलएच। तो समझो कि ये तीन ऑप्शन दिया और एलएच दिया, तो ऑड वन आउट बोला तो कौन सा सिलेक्ट करोगे, एलएच। तो ऐसा आपके, या फिर ईस्ट्रोजन, प्रोजेस्ट्रॉन, रिलैक्सिन, ये फीमेल का हार्मोन है और इसमें से टेस्टोस्टेरॉन कौन सा है, मेल का है। मैंने ऐसा क्वेश्चन बहुत बार बहुत बार रिपीटेड प्रैक्टिस ली है ऐसे क्वेश्चन की। फिर समझो मैमरी ग्लैंड से रिलेटेड क्वेश्चन आ सकते हैं कि जहाँ पे मैमरी डक्ट्स ओपन होते हैं वहाँ पे आपका डार्क कलर का जो रीजन होता है उसको हम क्या बोलते हैं, यस एवरीबॉडी। फिर which of the part is homologous to scrotum, हमेशा मेल और फीमेल के पार्ट को कंपेयर किया जाता है, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन को कंपेयर किया जाता है। इरेक्टाइल टिश्यू कौन सा दोनों में कॉमन है, कौन सी ग्लैंड दोनों में कॉमन है, कौन सा ऑर्गन दोनों में कॉमन है। तो जैसे स्क्रोटम हमारे टेस्टिस को प्रोटेक्ट करता है, वैसे ही लेबिया मेजोरा हमारे वेस्टिब्यूल को प्रोटेक्ट करती है। फिर उसके बाद प्रोस्टाग्लैंडिन्स का फंक्शन जो रिवर्स पेरिस्टालसिस करता है, कॉन्ट्रैक्शन करने में हेल्प करता है। स्पर्म के स्ट्रक्चर के ऊपर मैचअप था, तो आपको याद रखना है कि डिस्टल सेंट्रियोल किधर होता है, नीचे की तरफ, ऐसा अपना स्पर्म का स्ट्रक्चर रहता है। इसमें नेक में माइटोकॉन्ड्रिया रहता है, फिर इधर पे फिलामेंट रहता है, टेल रहती है, इधर डिस्टल सेंट्रियोल रहता है, यहाँ पे आपका प्रॉक्सिमल सेंट्रियोल रहता है, इसके ऊपर आपका न्यूक्लियस रहता है और इसके ऊपर इधर एक्रोसोम रहता है। तो मैचअप आया होगा कि एक्रोसोम कौन से कॉम्प्लेक्स से बना है, गोल्जी कॉम्प्लेक्स से। न्यूक्लियस हेप्लॉइड होता है। <coughs> फिर उसके बाद फर्स्ट पोलार बॉडी कहाँ पे पाई जाती है, फर्स्ट पोलार बॉडी पेरीवाइटिलिन स्पेस में देखने को मिलती है, यानी कि वाइटिलिन मेम्ब्रेन और जोना पेलुसिडा मेम्ब्रेन के बीच में जो स्पेस होता है, ये आपके सेकेंडरी ऊसाइट के स्ट्रक्चर वाला क्वेश्चन है। तो मैंने आपको बोला था ना कि आपको डायग्राम्स रिवाइज करके जाना है, आपको टेबल्स रिवाइज करके जाना है। यस yes, तो और आज का जो पेपर आया है ना, इसमें से बहुत सारे क्वेश्चंस रिपीट होने के बहुत सारे चांसेस है। देखो चैप्टर थ्री का भी वेटेज हमने कितना बोला है, अप्रॉक्सीमेटली फोर टू सिक्स बोला है, तो उसमें से भी पांच क्वेश्चंस बच्चों ने बताए कि कैसे क्वेश्चंस आए थे। जैसे कि डाउन सिंड्रोम रिलेटेड क्वेश्चन थे, कौन से क्रोमोसोम पे होता है, ट्राइसोमी क्या होता है, नलीसोमी, एन्यूप्लॉइडी, यूप्लॉइडी, तो डाउन सिंड्रोम से रिलेटेड क्वेश्चन थे। ये ऑटोसोमल डिसऑर्डर है या सेक्स क्रोमोसोमल डिसऑर्डर है। Then which of the following is a Mendelian disorder, इसमें से कौन सा डिसऑर्डर मेंडेलियन डिसऑर्डर है। देखो Turner syndrome, line Klinefelter syndrome और डाउन सिंड्रोम ये आपका क्रोमोसोमल डिसऑर्डर है। हीमोफीलिया आपका मेंडेलियन डिसऑर्डर है। Then Mendelian disorder same same question Mendelian disorder पे था, तो कलर ब्लाइंडनेस के ऊपर आ सकता है, हीमोफीलिया के ऊपर आ सकता है। तो इनहेरिटेंस चैप्टर में से डिसऑर्डर्स वाला पार्ट पक्का करके जाओ। फिर सेक्स डिटर्मिनेशन के ऊपर आया था, हनी बी के ऊपर, और, अ, मोनोहाइब्रिड डाईहाइब्रिड क्रॉस के ऊपर क्वेश्चन आ सकता है कि टी टी आर आर हमको डाईहाइब्रिड में कितना ऑफस्प्रिंग्स देखने को मिलेगा, तो one upon sixteen, pure homozygous dominant and pure homozygous recessive, ये टोटल एक ही होता है सोलह में से। यस एवरीबडी, सारे शिफ्ट के क्वेश्चन सेम नहीं होते हैं बट मैक्सिमम क्वेश्चंस रिपीट होते हैं। फिर मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस वाले चैप्टर में देखो आपका न्यूक्लियोसोम से रिलेटेड क्वेश्चन आया था कि एक न्यूक्लियोसोम में कितना डीएनए बाइंडेड होता है, 200 बेस पेयर्स डीएनए बाइंड होता है, या लिंकर डीएनए कितने बेस पेयर से बनता है, तो इधर पे आप बोल सकते हो कि अप्रॉक्सीमेटली 54 बेस पेयर या 46 जितना भी आपको दिया गया है। तो लिंकर डीएनए का आपको बेस पेयर्स पता होना चाहिए। Then which of the following during interphase and early prophase remains in condensed state, heterochromatin, क्योंकि हेट्रोक्रोमैटिन क्या है हमारा इनएक्टिव डीएनए है। आपको अब नेक्स्ट आ सकता है कि हेट्रोक्रोमैटिन किसने डिस्कवर किया था, तो हेट्स नाम के साइंटिस्ट ने डिस्कवर किया था। किसने ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल दिया था, देखो फोर्थ चैप्टर में से कितने सारे क्वेश्चंस आए, जबकि इसका वेटेज हमने फाइव टू सिक्स मार्क्स ही बोला था। तो ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल दिया था फ्रेडरिक ग्रिफिथ ने। फिर जीन म्यूटेशन के ऊपर क्वेश्चंस आए थे, फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन के ऊपर आ सकते हैं, डिलीशन के ऊपर आ सकते हैं। इलेक्ट्रोफोरेसिस हम कब यूज़ करते हैं, इलेक्ट्रोफोरेसिस हम अपने डीएनए फ्रेगमेंट्स को सेपरेट करने के लिए यूज़ करते हैं, डीएनए फिंगरप्रिंटिंग टेक्निक में यूज़ करते हैं, फोरेंसिक एनालिसिस में यूज़ करते हैं। कोडॉन और एंटीकोडॉन के बीच में कौन सा बॉन्ड प्रेजेंट होता है, हाइड्रोजन बॉन्ड प्रेजेंट होता है, तो इसके बारे में क्वेश्चन आ सकता है। कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ जेनेटिक कोड के ऊपर क्वेश्चन आ सकता है, नॉन एम्बिगस नेचर क्या होता है, फिर <clears throat> अ, ये डीजेनरेसी ऑफ जेनेटिक कोड क्या होता है, तो इन सारे टॉपिक्स के ऊपर आपके क्वेश्चंस आ सकते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक है जेनेटिक कोड के कैरेक्टरिस्टिक्स, कोडॉन एंटीकोडॉन का स्ट्रक्चर। समझ में आ रही है बात। फिर चैप्टर फाइव, चैप्टर फाइव में से तो दो से तीन ही क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो दोनों शिफ्ट का मिला के देखो आपको सबसे पहली बात तो कुछ भी करो पर चैप्टर नंबर फाइव में से table one point seven and sorry five point five point one seven and five point one eight जो भी है, five point one seven and five point one eight, एक मिनट रुको इधर देखते हैं, टेक्स्ट बुक में खोला है मैंने। चैप्टर नंबर फाइव से ना आप कुछ भी ऑप्शन में छोड़ो बट ये दो टेबल्स ऑप्शन में मत छोड़ना। ये देखो कौन से दो टेबल्स की मैं बात कर रही हूँ, एक ये वाला टेबल, ये वाला टेबल आपको नहीं छोड़ना है फाइव पॉइंट वन एट, इसमें से कुछ भी आ सकता है, पूरा का पूरा टेबल आपको करके जाना है, पूरा का पूरा टेबल। क्रेनियल कैपेसिटी से तो कंपलसरी क्वेश्चंस आते ही है, प्लस फॉसिल्स के ऊपर आते हैं, पीरियड के ऊपर क्वेश्चन आते हैं, अपीयरेंस के ऊपर आते हैं, और इसके साथ साथ ये वाला टेबल भी आप कंपलसरी करो क्योंकि इसके ऊपर भी क्वेश्चंस आए हैं। ये देखो इधर पे आपके होमो इरेक्टस का फॉसिल किधर पाया गया, फिर आपका वन वन थ्री पेज पे जो टेबल दिया है वही फाइव पॉइंट वन सेवन, तो उसमें से आपको एनालॉग दिया गया था कि कंप्लीट the analogy. अगर new world monkey squirrel monkey है तो ओल्ड वर्ल्ड मंकी का एग्जाम्पल क्या आएगा, चिंपैंजी, गोरिल्ला, ये, ये इसका आंसर आएगा। <coughs> जावा एंड पेकिंग ये किधर पे पाया गया, होमो इरेक्टस। देखो दोनों शिफ्ट में क्वेश्चन सेम आया, बस पलट के आया। इसमें बोला कि होमो इरेक्टस का फॉसिल किधर मिला और इधर पे जगह का नाम दिया है बट स्पीशीज का नाम पूछा है, तो मतलब क्वेश्चन सेम है बस पलट के आया है। इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन अभी सुनो, फिर क्रेनियल कैपेसिटी ऑफ ऑस्ट्रेलोपिथेकस क्या है, हमने पढ़ा है निएंडरथल मैन का फोर्टीन फोर्टीन हंड्रेड है और होमोसेपियंस का फोर्टीन फिफ्टी है, तो आपको ऑस्ट्रेलोपिथेकस का क्रेनियल कैपेसिटी क्या है वो पूछा जा सकता है। फिर अपना प्लांट वाटर रिलेशन, इसका भी मार्क्स दो से तीन मार्क्स है, तो इसके कंबाइंड वाटर पे आ सकता है क्वेश्चन, या कौन सा वाटर अवेलेबल होता है प्लांट्स के एब्जॉर्प्शन के लिए, रीजन ऑफ एब्जॉर्प्शन कौन सा होता है, रूट हेयर जोन पे हमारा वाटर एब्जॉर्ब होता है, या रूट एक साथ सारे मिनरल्स एब्जॉर्ब करती है या फिर ऑल्टरनेटिवली एब्जॉर्प्शन होता है। तो रूट हेयर से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आ सकता है। फिर चैप्टर नंबर सेवन पे बच्चों को तो एक ही क्वेश्चन याद था, auxin, gibberellin, cytokinin, abscisic acid के प्राइमरी प्रीकर्सर्स के ऊपर मैच था। देखो ऑक्सिन के लिए ट्रिप्टोफैन चाहिए, गिबरलिन्स के लिए क्या चाहिए, मेलाटोनिन, साइटोकाइनिन के लिए क्या चाहिए, एब्सिसिक एसिड के लिए कौन सा प्रीकर्सर चाहिए। मैंने आपको टेबल दिया था, याद है क्या सबको? रुको मैं वो टेबल दिखाती हूँ, वन सेकेंड, किधर गया, ये देखो, ये टेबल, ये टेबल में से आपको साइंटिस्ट का नाम पता होना चाहिए, हर एक हार्मोन कौन से साइंटिस्ट ने डिस्कवर किया है। फिर आपको प्रीकर्सर, सॉरी मैं, मैंने मेलाटोनिन गलती से बोल दिया, मेवलोनिक एसिड, गिबरलिन के लिए मेवलोनिक एसिड, ऑक्सिन के लिए ट्रिप्टोफैन, आपके एब्सिसिक एसिड के लिए मेवलोनिक एसिड। तो ऐसे मैच the pairs आपको दिए गए थे। तो ऐसे क्वेश्चंस आपके डायरेक्ट टेक्स्ट बुक में से आए बेटा। ये देखो एलिक्सिर ऑफ लाइफ क्या होता है। ऋतुजा आपका भी एग्जाम आज था क्या बेटा? I am dead. तो ये चार्ट भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगा, ठीक है। कंट्रोल, ये अपना plant water, plant growth hormones के चैप्टर वाला चार्ट काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगा आपको। Water is elixir of life, ऐसे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। वाटर की प्रॉपर्टीज़ के ऊपर क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। What are the properties of water, neutral होता है, एम्फोटेरिक होता है, यूनिवर्सल सॉल्वेंट माना जाता है। यस, टेलीग्राम पे मैं पीडीएफ भेज दूंगी। फिर देखो चैप्टर नंबर एट का भी वेटेज अपना एट टू टेन मार्क्स है, तो इसमें से भी क्वेश्चन आए थे कि हमारे वेंट्रिकल्स में, समझो ये अपना हार्ट का एट्रिया है।
ठीक है। और ये अपना वेंट्रिकल्स है, ये अपना वेंट्रिकल्स है। तो वेंट्रिकल्स में ये जो पॉकेट लाइक स्ट्रक्चर होता है इसको हम क्या बोलते हैं, कॉलम लाइक स्ट्रक्चर है, तो इसको बोलते हैं कॉलम ने कार्ने। फिर कोरोनरी आर्टरी डिजीज कौन सी कौन सी होती है, या कोरोनरी आर्टरी डिजीज से किसके वजह से होती है, उसके सिम्टम्स क्या होते हैं। फिर आपके lung volume and lung capacity, chapter number eight पे जो टेबल दिया है, tidal volume, residual volume, inspiratory reserve volume, expiratory reserve volume, इसके जो वैल्यूज दिए गए हैं पेज नंबर 157 का जो टेबल है उसका मैच the pair आपको करके जाना है। <coughs> मैंने आपको एक टेबल दिया था, ये देखो पीडीएफ देखते हैं टेक्स्ट बुक का, कि कौन सा ऑर्गेनिज्म कैसे रेस्पिरेशन करता है, तो उसके ऊपर भी बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। देखो ये वाला टेबल आपको करके जाना है, ये फाइव, ये वाला टेबल एट पॉइंट पेज 157 वाला, ये वैल्यूज़ वाला टेबल बहुत आता है। फिर उसके बाद ये वाला टेबल भी बहुत इंपॉर्टेंट है, कौन से ऑर्गेनिज्म कैसे रेस्पिरेशन करते हैं, क्योंकि पूछा गया है, बहुत सारे फ्लैटवर्म्स का रेस्पिरेशन पूछा गया है। <coughs> ये सारे क्वेश्चंस रिपीट हुए थे बेटा। ओके, then round worm कैसे रेस्पिरेशन करता है, कार्टिलेज रिंग्स कहाँ पाए जाते हैं, ट्रैकिया में पाए जाते हैं ना, ब्रोंकियोल्स में ना लैरिंग्स में, कहाँ पे पाए जाते हैं, ट्रैकिया में। ट्रांसपोर्ट ऑफ गैसेस कैसे होता है, मैच the following था ऑक्सीजन एंड कार्बन का, कार्बन कैसे हम सेल में से रिमूव करते हैं कार्बोनिक एसिड बना के, तो आपको वो जो डायग्राम दिया है ऑक्सीजन रिलीज एंड पिकअप, तो उसमें से क्वेश्चन आया था। फिर आरबीसी डब्ल्यूबीसी प्लेटलेट्स के ऊपर मैच था, यस आ, वो डायग्राम बेस्ड क्वेश्चंस आए थे। Which type of epithelium is found in capillary, squamous epithelium पाया जाता है, ऐसा हमने कैपिलरी का स्ट्रक्चर पढ़ा है, सॉरी कैपिलरी बोला है ना, हाँ। तो ये जो तीन ब्लड वेसल्स आपने पढ़ी थी, ये देखो चैप्टर नंबर एट पे जो ब्लड वेसल का स्ट्रक्चर आपने पढ़ा है, आर्टरी वेन्स एंड कैपिलरीज, तो कैपिलरी के मेम्ब्रेन के बारे में पूछा गया था। So basically diagram based questions काफ़ी ज़्यादा आए थे, आपको डायग्राम नहीं दिया था बट उससे रिलेटेड क्वेश्चंस बहुत सारे आए थे। ये देखो कैपिलरी के बारे में दिया गया है। सो कैपिलरी किससे बनता है, it is made up of flat squamous epithelium. So answer text book में ही दिया गया है। तो जिन बच्चों ने टेक्स्ट बुक रीडिंग की होगी, जिन्होंने ऑनेस्टली मेरे वन शॉट सेशंस देखे होंगे, उनके लिए ये डेफिनेटली बहुत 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 अच्छा जाएगा। यस फिर कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन के बच्चों को कम क्वेश्चंस याद थे। मेलाटोनिन के ऊपर कंपलसरी क्वेश्चन आया था, स्लीप इंड्यूसिंग हार्मोन कौन सा होता है जो रिप्रोडक्टिव बिहेवियर कंट्रोल करता है। मैंने आपको लिटरली टेबल्स बना के दिए थे। थायराइड ग्लैंड, ये दो, अभी ये कल के क्वेश्चन में ही हमने किया था, दो थायराइड ग्लैंड कौन से पर्टिकुलर लिंक से कनेक्टेड होता है, इसको बोलते हैं इस्थमस। ह्यूमन रिप्रोडक्शन चैप्टर में भी इस्थमस ये वर्ड आता है। इस्थमस यानी कि समझो ये फेलोपियन ट्यूब वाला पार्ट, समझो इधर से यूटरस है, इधर अपना ओवरी है, तो इस पार्ट को भी हम क्या बोलते हैं फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में इस्थमस बोलते हैं। लेकिन इसके लिए एक दूसरा वर्ड क्या है, कॉर्नुआ। तो ऐसे क्वेश्चंस आ सकते हैं। फिर स्लीपिंग हार्मोन मेलाटोनिन, मेलाटोनिन किधर से बनता है, पीनियल ग्लैंड से बनता है। तो हो सकता है कि कल के शिफ्ट में ऐसे क्वेश्चंस आ जाए। फिर लिम्बिक सिस्टम जो हमारी मेमोरी कंट्रोल करता है, ये किससे बनता है, अमाइगडाला से बनता है, हिपोकैम्पस से बनता है, उसके ऊपर क्वेश्चंस पूछे थे। हार्मोन्स के मैच the following थे, हार्मोन्स कौन से हार्मोन्स पेप्टाइड हार्मोन्स होते हैं, कौन से हार्मोन्स अमीनो एसिड से बनते हैं। <coughs> समझ में आ रही है बात? फिर chapter ten human health and disease से दोनों शिफ्ट में मिला के क्वेश्चंस दिए गए थे। तो टाइफाइड के वैक्सीन टाइफा ट्वेंटी वन, हमने टाइफाइड के वैक्सीन के बारे में पढ़ा था कि ट्वेंटी एट परसेंट इसका मतलब ये है, क्या बोलते हैं उसको, क्वालिटी ये दिखाता है। तो टाइफाइड के वैक्सीन के ऊपर क्वेश्चन था। विच सेल फॉर्म एंटीबॉडी, अपना प्रोटीन एंटीबॉडी बनाता है या फिर बी सेल से हमको एंटीबॉडी मिलता है, क्योंकि बी सेल्स हमको क्या देता है, <coughs> क्या देता है, ह्यूमरल इम्यूनिटी। फिर ड्रग्स के मैच द फॉलोइंग क्वेश्चन थे, हेलुसिनोजेंस के बारे में कुछ कुछ तो पूछा था। देन एच आई वी वायरस के स्ट्रक्चर पे क्वेश्चन था, ग्लाइकोप्रोटीन्स प्रेजेंट होता है। So human health and disease से भी बहुत अच्छे क्वेश्चंस थे। Yes. Then enhancement of food production, इसमें से तो डायरेक्ट टेबल उठा के दिया जाता है, कौन से ऑर्गेनिज्म से एंटीबायोटिक मिला है, कौन से ऑर्गेनिज्म से कौन सा ऑर्गेनिक एसिड बन रहा है, uh, फिर कौन से टेबल, uh, कौन सा ऑर्गेनिज्म बेकिंग में यूज़ होता है, कौन सा ऑर्गेनिज्म ब्रूइंग में यूज़ होता है, कौन सा फ्री लिविंग नहीं है, कौन सा नाइट्रोजन फिक्सेशन करता है, हार्टिक नेट कौन बनाता है। डायरेक्ट डायरेक्ट क्वेश्चंस है। एनहांसमेंट वाले चैप्टर से भी एकदम डायरेक्ट डायरेक्ट क्वेश्चंस दिए गए थे। फिर आपके बायोटेक्नोलॉजी क्वेश्चन का मैंने बोला था ना कि आपको टेबल्स करके जाना है, रेस्ट्रिक्शन एंजाइम वाला टेबल करके जाना है, और जेनेटिकली मॉडिफाइड प्रोटीन्स वाला टेबल करके जाना है। देखो दिखाती हूँ, <coughs> सॉरी दस मिनट और रुक जा रे, गले को बोलती हूँ, उधर गया। हाँ ये देखो, रुको, ये डिजीज अपना ड्रग्स के ऊपर आपको क्वेश्चंस आ सकते हैं। ये देखो, ये टेबल आपको करके जाना है, फिर ये टेबल करके जाना है, ये टेबल इंपॉर्टेंट है। नहीं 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 सॉरी, ये डिलीटेड पार्ट में से, ये डिलीटेड पार्ट में से आ, कौन सा टेबल करना है मैं दिखाती हूँ। <coughs> ये टेबल करके जाना है, this is very important table. फिर उसके बाद ये बहुत इंपॉर्टेंट टेबल है, सारे कलरफुल बॉक्सेस मैंने करने बोले थे, कलरफुल बॉक्सेस से भी बहुत सारे क्वेश्चंस आए थे। ये टेबल आपको पढ़ के जाना है, ओके। फिर उसके बाद में हार्टिंग नेट कौन बनाता है, ये टेबल आपको करके जाना है। फंगल बायो फर्टिलाइजर्स वेस्ट, ये देखो वैम के बारे में हार्टिंग नेट कौन बनाता है, endo ectomycorrhiza. So direct direct question आपके टेक्स्ट बुक से आए थे। फिर बायोटेक्नोलॉजी चैप्टर का कौन सा टेबल बोल रही हूँ मैं, देखो ये वाला टेबल, एक ये रेस्ट्रिक्शन एंजाइम वाला कंपलसरी टेबल आपको करके जाना है, और ये वाला टेबल कौन सा, किधर गया किधर गया, हाँ ये मॉडिफाइड प्रोटीन्स वाला, ये वाला टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है। टेबल नंबर ट्वेल्व पॉइंट सेवन देखो इधर दिया है, table number twelve point three and table number twelve point seven, very important. Sticky ends वाले क्वेश्चन, कौन से particular plasmid sticky ends show करते हैं, कौन से प्लास्मिड आपके ब्लंट एंड शो करते हैं, तो स्टिकी एंड ब्लंट एंड के ऊपर क्वेश्चन। फिर बायोपायरेसी के ऊपर क्वेश्चन, फिर आपके वो जो टेबल है ट्वेल्व पॉइंट सेवन, ये डायरेक्ट उसका ही क्वेश्चन है। एरिथ्रोपोइटिन किसके पर्टिकुलर ट्रीटमेंट में यूज़ होता है, तो आपको डायरेक्ट डायरेक्ट दिया है कि इंसुलिन या जो भी ट्रीटमेंट है उसमें शिफ्ट यूज़ होता है, देखो इधर दिया है।
ये देखो एरिथ्रोपोइटिन, और ये क्वेश्चन बहुत बार हमने किया है, ठीक है। Erythro erythropoietin is used in the treatment of anaemia. तो ये क्वेश्चन तो बहुत बार मैंने आपको पीवाईक्यूज में ही करवाया है। So this is very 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 good opportunity कि आने वाले बच्चे जो है जिनका कल एग्जाम है, परसों एग्जाम है, उसके बाद एग्जाम है, तो अगर आप लोग मेरे पीवाईक्यू एमसीक्यूज करके जाते हो तो बहुत ज़्यादा हेल्प होगी। लॉजिस्टिक ग्रोथ कर्व के ऊपर क्वेश्चन आया था, ऑर्गेनिज्म एंड पॉपुलेशन में से एनवायरनमेंट के ऊपर क्वेश्चन आया था, अडेप्टेशन के ऊपर क्वेश्चन आया था, इकोसिस्टम में सेकेंडरी सक्सेशन और जेरार्क सक्सेशन। अब हो सकता है कि कल हाइड्रार्क सक्सेशन के ऊपर क्वेश्चन आए, आज जेरार्क के ऊपर आया है तो कल हाइड्रार्क के ऊपर आएगा, आज सेकेंडरी सक्सेशन आया है तो कल प्राइमरी सक्सेशन के ऊपर क्वेश्चंस आ सकते हैं। फिर बायोडाइवर्सिटी में आपको एक्सटिंक्ट स्पीशीज, एंडेंजर्ड स्पीशीज का डेफिनेशन आना चाहिए, बायोडाइवर्सिटी के कॉजेज क्या है, ईविल क्वार्टर जो हमने पढ़ा है, हैबिटेट लॉस, फ्रेगमेंटेशन, फिर इन्वेजन ऑफ एलियन स्पीशीज, तो ये ईविल क्वार्टर के रीजंस आपको पता होने चाहिए। क्लास इलेवन बायोमोलिक्यूल्स में से कौन सा शुगर नॉन रिड्यूसिंग है, तो डाइसैकेराइड शुगर नॉन रिड्यूसिंग होता है। तो ये देखो ग्लूकोज मोनोसैकेराइड है, जाइलोज मोनोसैकेराइड है, तो ये आपके रिड्यूसिंग शुगर्स है। माल्टोज, लैक्टोज, ये दोनों आपका डाइसैकेराइड है। सो आंसर आएगा बी, क्योंकि ये मोनोसैकेराइड है, ये डाइसैकेराइड है, बट इधर एक मोनोसैकेराइड है तो सी नहीं आएगा, ये मोनोसैकेराइड है, ये डाइसैकेराइड है, तो ये भी नहीं आएगा, ये भी नहीं आएगा। आंसर क्या आएगा इसका, बी वाला। फिर बायो में nomenclature of enzyme, oxidoreductase, lyase, isomerase, ये सारे टाइप, सिक्स टाइप्स के जो एंजाइम्स हैं उसके ऊपर दो क्वेश्चंस आए थे। डायबिटीज मेलिटस के ऊपर क्वेश्चन आए थे। <coughs> ये ह्यूमन न्यूट्रिशन वाला क्वेश्चन है, या इंसुलिन वाले पार्ट में आप देख सकते हो। किसी को एक्सक्रीशन चैप्टर से रिलेटेड क्वेश्चन आया है क्या? यस मिस्टर अननोन, मोनो और डाई को कैसे पहचानोगे? आपके क्लास इलेवन बायोमोलिक्यूल्स के चैप्टर में स्टार्टिंग में सिक्स पॉइंट टू का एक टेबल दिया गया है बायोमोलिक्यूल्स के चैप्टर में, उधर सीधा सीधा एग्जाम्पल दिया है, मोनोसैकेराइड्स के एग्जाम्पल दिए हैं, डाइसैकेराइड्स के एग्जाम्पल दिए हैं, तो आपको वो एग्जाम्पल्स लर्न करके जाने हैं। केमिस्ट्री में से भी अभी मैं आपको क्वेश्चंस बता देती हूँ कि केमिस्ट्री में से कौन से क्वेश्चंस आए थे। रुको, मुझे टेलीग्राम पे भेजा है बच्चों ने। केमिस्ट्री में देखो और क्वेश्चंस पता चले बायो के, एलियन स्पीशीज के ऊपर क्वेश्चन था, इंट्रा कैम्बियम के ऊपर क्वेश्चन था, का, कार्बोहाइड्रेट साइकिल में एच टू ओ का क्या यूज़ है वो था, फिर एच आई वी का डायमीटर पूछा था, अल्फा माइलेज इनहिबिटर्स के बारे में पूछा था जो आपके बायोटेक्नोलॉजी चैप्टर का क्वेश्चन है, स्लीपिंग हार्मोन के ऊपर बहुत सारा क्वेश्चन आया था, फिर लैक्टोज ब्रेकडाउन होके क्या देता है, ग्लूकोज और गैलेक्टोज देता है, इसके ऊपर एक क्वेश्चन आया था।
आपके केमिस्ट्री का अडायबिटिक प्रोसेस के ऊपर क्वेश्चन आया था, एस एन वन मैकेनिज्म के ऊपर क्वेश्चन आया था, और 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 <coughs> आई यू पी ए सी वाले क्वेश्चन थे, चैप्टर वन के क्वेश्चन थे और डायबिटिक प्रोसेस के क्वेश्चन थे। यस yes, इसके अलावा फिजिक्स भी काफ़ी मतलब ठीक है, it was solvable, it was not very difficult but it was solvable. Yes, तो देखो जिसका जिसका कल शिफ्ट है ना, आप लोग को सिर्फ एक ही चीज़ बोलूँगी मैं कि आप लोग पहले तो चैप्टर रिवीजन करो और चैप्टर रिवीजन करके हो जाएगा, चाहे पहले वाला वन शॉट देखो चाहे अभी वाला वन शॉट देखो, लेकिन आप ये वाला सेशन वेरी इंपॉर्टेंट है, ये वाला जो सेशन है ना ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आप ये चैप्टर वाइज एमसीक्यू सॉल्व करके जाओ और अभी जो हमने हंड्रेड हंड्रेड एमसीक्यूज वाले वीडियो लिया आप वो एमसीक्यू सॉल्व करके जाओ, मैं आपको गारंटी देती हूँ कि आपका पीसीबी का पेपर अच्छा जाएगा। फिजिक्स वाला भी एमसीक्यू का वीडियो देख के जाओ और बायो वाला भी, क्योंकि बहुत सारे बच्चों ने बोला है कि मैराथन बायो का फिजिक्स का अगर देखेंगे, अगर आप फिजिक्स का सर का महा मैराथन सेशन देख के जाते हो तो आपको बहुत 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 ज़्यादा हेल्प मिलेगी। I can assure you that. Okay, yes everybody. Human nutrition के ऊपर भी क्वेश्चंस थे लेकिन बच्चों ने भेजा नहीं है। <coughs> सारे जो चैप्टर सीईटी के सारे चैप्टर्स के ऊपर क्वेश्चन आए थे। यस एवरीबॉडी, चलो तो आपको तो पता ही है कि हमारा जो ऑफलाइन सेंटर है वो मुंबई में है। यहाँ इलेवेंथ के एडमिशन ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं, तो आप इस व्हाट्सएप नंबर पे कॉल करके, कॉल नहीं मैसेज करके अपना एडमिशन बुक कर सकते हैं। उसके अलावा you can also subscribe to our channel Gyanlab NCERT और इसकी पीडीएफ आपको Telegram group पे मिल जाएगी। ये जो क्वेश्चन की पीडीएफ है ये आपको मिल जाएगा Telegram group पे। And all our vlogs and funny channels will be funny videos will be uploaded on live buffering. चलो I hope आपको ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल लगी होगी। सो प्लीज़ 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 इसको ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक शेयर करें और अगर आप चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। देखो दो हज़ार बच्चे लाइव देख रहे हैं लेकिन सिर्फ सात सौ बच्चों ने लाइक किया है, मतलब इतने मरने की हालत में भी सेशन ले रही हूँ लेकिन तुमको एक लाइक बटन पे क्लिक करने के लिए कितना मेहनत लगता है। ठीक है, जाने दो, जिसकी जैसी मर्जी है। तो एक काम कर देना, लाइक नहीं भी करना है तो भी कोई बात नहीं है, बट एटलीस्ट इस वीडियो को शेयर करो ताकि जो आने वाले शिफ्ट वाले बच्चे हैं उनको काफ़ी हेल्प हो सके और ज़्यादा से ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस वीडियो को पहुंचाओ। ठीक है, चलो ऑल the best everybody, अच्छे से काम होके जाओ, पेपर पैनिक नहीं होना है, सब अच्छे से हो जाएगा। <coughs> ओके, क्वेश्चंस रिपीट होते हैं, क्वेश्चंस रिपीट होते हैं, किसी को कुछ है तो पूछ लो। चैप्टर वाइज क्वेश्चन नहीं आएंगे, मिक्स क्वेश्चंस आते हैं। <coughs> प्रियांशु सिंह, इधर पे आप अपना क्वेश्चन टाइप करो बेटा, अभी वो कमेंट ढूंढने जाऊंगी तो मेरे को नहीं मिलेगा।
आई ग। और किसी का कोई क्वेश्चन है क्या? जिसका जिसका थड़ोमल सहानी कॉलेज लगा है सत्रह तारीख को मिलेंगे उसको। चालेल, ॲडमिट कार्डवरती वेगळी फोटो आहे तरी चालेल, नो प्रॉब्लम। तुक्का बुक्का मारना मैं नहीं बताने वाली, अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बो करके अब भगवान का नाम लेना और टिक कर देना। कल की फर्स्ट शिफ्ट इजी आएगी, फर्स्ट सेकंड दोनों शिफ्ट इजी आएगी। जो क्वेश्चंस आज मैंने बताया वो करके जाओ, उसमें से रिपीट होगा। यस, अगर मेरे एमसीक्यू के वीडियोस देख के जाते हो तो बायो में फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा मार्क्स आ सकते हैं आप। बेटा संदीप यूनिवर्सिटी के बारे में मुझे नहीं मालूम प्रियांशु सिंह, इसलिए मैं कुछ नहीं बता सकती उसके बारे में। अभी ये पीडीएफ आपको Telegram group पे दे देती हूँ मैं, ठीक है। चलो अभी सबका कुछ भी क्वेश्चन नहीं है, सबके क्वेश्चंस मैंने ऑलरेडी आंसर दे दिए है, तो मेक श्योर कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अगर मेरी मेहनत पे थोड़ा सा तरस आए तो वीडियो को लाइक कर दें। Okay, bye bye everybody, see you, good night and study well, bye bye.